नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav को लेकर के। आपको बता दें कि Akhilesh Yadav को अब CBI ने नोटिस भेजा है। जी हां, बिल्कुल सही सुना है आपने। आपको बता दें कि uttar pradesh में राज्यसभा के चुनाव खत्म हो चुके हैं और दूसरी ओर समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और uttar pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav पर CBI का शिकंजा कसने जा रहा है। दरअसल CBI ने Akhilesh Yadav को समन भेजकर अवैध माइनिंग केस में पूछताछ के लिए दिल्ली 29 फरवरी को बुलाया है। बता दें कि Akhilesh Yadav को 160 सीआरपीसी के तहत ये समन CBI के द्वारा भेजा गया है। जानकारी के मुताबिक Akhilesh Yadav को 29 फरवरी को पूछताछ के लिए दिल्ली बुलाया गया है। उन्हें इस मामले में बतौर गवाह के तौर पर पूछताछ में शामिल होने के लिए CBI ने समन भेजा है। आपको बता दें कि साल 2012 से 2016 के बीच Akhilesh Yadav जब मुख्यमंत्री थे तब का ये अवैध खनन का मामला है। अवैध खनन मामले में 2019 में आईएएस बी चंद्रकला समेत 11 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई थी। आपको बता दें कि इस मामले पर सपा नेता आईपी सिंह ने प्रतिक्रिया भी दी है। उन्होंने सोशल मीडिया साइट एक्स पर लिखा, CBI ईडी पर चुनाव से पूर्व सक्रिय हो जाती है और BJP के इशारों पर समन भेजती है। हम डरने वालों में से नहीं हैं। आपको बता दें, इस दौरान देखने को मिल रहा है कि कहा यही जा रहा है कि lok sabha के चुनाव आने वाले हैं, इसी के वजह से CBI और ईडी की टीम एक बार फिर से एक्टिव हो गई है, जिसकी वजह से Akhilesh Yadav को यह समन भेजा गया है। जी हां, यह आरोप लगाया गया है समाजवादी पार्टी के नेताओं के द्वारा। दरअसल आपको बता दें कि साल 2012-13 में मुख्यमंत्री रहते खनन विभाग Akhilesh Yadav के पास ही था। उस वक्त अवैध खनन को लेकर गंभीर आरोप लगे थे। साल 2016 में हाईकोर्ट के आदेश के बाद मामले की जांच शुरू हुई तो उसमें पूर्व मंत्री गायत्री प्रजापति का नाम सामने आया। इतना ही नहीं, Akhilesh Yadav के सरकार में कई जिलों की डीएम रही बी चंद्रकला का भी इस पूरे मामले पर नाम सामने आया और उनके ऊपर भी आरोप लगे। यहां तक कि उनके आवास पर और उनके ठिकानों पर छापेमारी भी की गई। आरोप यह था कि साल 2012 से 16 की अवधि के दौरान जिला हमीरपुर यूपी में लघु खनिजों के अवैध खनन की अनुमति दी गई। अवैध रूप से रेत के खनन के लिए नए पट्टे दिए गए, मौजूदा पट्टों का नवीनीकरण किया और मौजूदा पट्टा धारकों को बाधित अवधि की अनुमति दी गई और इस तरह सरकारी खजानों को गलत नुकसान पहुंचाया गया और आरोपियों ने अनुचित लाभ अर्जित किया। CBI ने इस मामले में 15 जनवरी 2019 को uttar pradesh के हमीरपुर, जालौन, नोएडा, कानपुर और लखनऊ जिलों और दिल्ली में 12 स्थानों पर तलाशी ली थी। तलाशी के दौरान अवैध रेत खनन से संबंधित आपत्तिजनक सामग्री, भारी नकदी और सोना भी बरामद किया गया था। यानी कि इस केस में न सिर्फ Akhilesh Yadav का नाम सामने आया बल्कि उनके मंत्रिमंडल में शामिल गायत्री प्रजापति का नाम सामने आता है और इसी के साथ ही तत्कालीन आईएएस ऑफिसर बी चंद्रकला का नाम भी सामने आया, उन पर भी आरोप लगे और उनके खिलाफ भी इस मामले में एफआईआर दर्ज की जाती है। टोटल 11 लोगों के खिलाफ अवैध खनन मामले को लेकर के एफआईआर दर्ज की गई है और अभी तक इस पूरे मामले की जांच चल रही है और इसी मामले से संबंधित Akhilesh Yadav को यह समन दिया गया है, जहां पर उन्हें 29 फरवरी को हाजिर होने का आदेश दिया गया है। आज 28 फरवरी है, कल Akhilesh Yadav को दिल्ली के CBI दफ्तर हाजिर होना है, जहां पर वो अपना जवाब देंगे कि आखिर इस अवैध माइनिंग से जुड़ा हुआ उनका क्या कार्य था या फिर किस तरीके की चीजें थी। जो भी सवाल होंगे CBI की टीम के, उसके जवाब Akhilesh Yadav को देना होगा। लेकिन इन सब के बीच में देखने को मिल रहा है कि इस वक्त जहां पर तमाम india alliance एक साथ होने का दावा करती है और ये दम भरती है कि वो अगले lok sabha चुनाव जो कि अभी हाल ही में एक दो महीने के भीतर होने वाले हैं, उसमें वो Modi सरकार को सत्ता से हटा देगी। इसमें आ, कई बड़ी पार्टियां हैं, फिर चाहे वो Congress हो, समाजवादी पार्टी हो या फिर TMC जैसी पार्टियां हो, इनका कहना है कि ये एक साथ एकजुट होकर के चुनाव लड़ेंगी और सत्ता से Modi सरकार को हटा देंगी। लेकिन अगर हम इनके नेताओं की बात करें या फिर इनके पार्टी की बात करें तो यहाँ पर कई सारे ऐसे करप्शन के मामले हैं जो कि इन नेताओं पर दर्ज है और ये छोटे-मोटे नेता नहीं बल्कि इन पार्टी के दिग्गज नेता शामिल हैं जिन पर कई बड़े और गंभीर आरोप लगे हैं। कुछ नेता तो इनमें ऐसे भी शामिल हैं जो कि बाकायदा जेल की सजा काट चुके हैं, तो कुछ ऐसे नेता हैं जो कि इस वक्त आरोप को लेकर के सलाखों के पीछे हैं। बात अगर हम आम आदमी पार्टी की करें तो आम आदमी पार्टी पर जल बोर्ड घोटाला, इसी के साथ ही शराब घोटाला, शिक्षा घोटाला समेत कई सारे घोटाले के आरोप हैं और उनके कई सारे जो बड़े नेता हैं, फिर चाहे वो सत्येंद्र जैन हो, मनीष सिसोदिया हो या फिर संजय सिंह हो, इस वक्त सलाखों के पीछे है। सेम यही खबर जो है वो TMC यानी कि जो Mamata Banerjee की पार्टी है उनके साथ भी देखने को मिलता है। उनके पार्टी के कई नेताओं पर कोल स्कैम का मामला है, इसी के साथ ही देखने को मिलता है कैटल स्कैम और एसएससी स्कैम का मामला भी उनके मंत्रियों के खिलाफ दर्ज है। खुद अगर हम बात Mamata Banerjee के भतीजे अभिषेक बनर्जी की करें तो उनके खिलाफ भी कई सारे मामले चल रहे हैं, जिनको लेकर के लगातार जांच एजेंसियां कार्रवाई कर रही हैं। अब बात अगर हम अखिलेश यादव की करें, हालांकि अखिलेश यादव को CBI की ओर से यह पहला समन भेजा गया है किसी मामले को लेकर के। इससे पहले अखिलेश यादव को CBI की ओर से किसी भी मामले में समन नहीं भेजा गया है, लेकिन अवैध खनन का मामला अब सामने आ चुका है और अखिलेश यादव की काफी ज्यादा टेंशन इस मामले में बढ़ सकती है। तो वहीं देश की सबसे पुरानी पार्टी कही जाने वाली Congress पार्टी की बात करें तो Rahul Gandhi हों या फिर सोनिया गांधी या फिर उनके कई बड़े दिग्गज नेता हों, उन पर भी लगातार करप्शन के मामले चल रहे हैं। अगर बात हम Rahul Gandhi की ही करें तो Rahul Gandhi और सोनिया गांधी पर नेशनल हेराल्ड मामला और इसी के साथ ही मानहानि से जुड़े कई सारे मामले चल रहे हैं, जिसकी वजह से इस वक्त Rahul Gandhi फिलहाल जमानत पर हैं, लेकिन इसके बावजूद उनकी मुश्किलें थमने का नाम नहीं ले रही हैं। अभी हाल ही में uttar pradesh, हिमाचल और इसी के साथ ही कर्नाटक में 15 सीटों पर राज्यसभा के चुनाव हुए हैं और uttar pradesh की बात करें तो यहां पर 8 सीटों पर BJP ने अपनी जीत सुनिश्चित की है और जिस तरीके से BJP ने ये जीत हासिल की है उसके बाद से ही अखिलेश यादव को CBI का समन आया है। इसकी टाइमिंग को लेकर के लोग सवाल उठा रहे हैं और अब समाजवादी पार्टी के नेताओं का ये कहना है कि lok sabha चुनाव आने वाले हैं, जिसकी वजह से ईडी और CBI का सहारा लेकर के समाजवादी पार्टी को तोड़ने का प्रयास किया जा रहा है। बता दें कि जब राज्यसभा के चुनाव हुए तो समाजवादी पार्टी के कई सारे नेताओं ने क्रॉस वोटिंग की और BJP के नेताओं को वोट किया है। अब ऐसे में समाजवादी के पार्टी के जिन नेताओं ने वोट किया है, क्रॉस वोटिंग की है, उनका कहना है कि उन्होंने अपनी अंतरात्मा की आवाज सुनी है। अब अखिलेश यादव ये कह रहे हैं कि वो इन तमाम लोगों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। अखिलेश यादव का कहना है कि उन नेताओं ने अपनी अंतरात्मा की आवाज सुनी है, लेकिन हम अंतर खात्मा करने वाले हैं, यानी कि हम कार्रवाई करने वाले हैं। इस तरीके की बातें दोहराते हुए अखिलेश यादव नजर आ रहे हैं। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।